फ्रेंड्स ध्यान दें, 68th BPSC prelims परीक्षा की यदि आप तैयारी कर रहे हैं और आपकी तैयारी अभी तक बहुत अच्छे से नहीं हो पाई है ताकि आप प्रीलिम्स क्लियर कर सकें, या कहीं भी तैयारी में कोई कोर कसर रह गई है, तो स्पेशली आपके लिए ही Kohinoor batch A plus launch किया गया है। यह केवल और केवल 10 दिनों के लिए ही बैच है। 24/1/2023 से यह प्रारंभ हो रही है। अब आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी जानकारी दी गई है। इस वीडियो में केवल इस बैच से संबंधित प्लान को हम लेकर आए हैं, किस डेट को क्या-क्या सब्जेक्ट आपको करवाए जाएंगे और कैसे करवाए जाएंगे। इस बैच की जो टाइमिंग है वो, अ, शाम के 7 बजे से 8:30 बजे तक रखी गई है, क्योंकि सुबह में ऑलरेडी Super Batch A one चल रहा है अभी, वह 31 जनवरी को समाप्त हो जाएगी, 22 तारीख से वह रनिंग मोड में है। तो आइए हम पहले देख लेते हैं, एक एक डेट में आपको बताते हैं क्या-क्या दो ता-, दो फरवरी 2023 तक का शेड्यूल क्या है। इसमें ध्यान दें, सबसे पहले 24/1/2023 पर यहाँ इस दिन आपको बिहार स्पेशल का 2 लेक्चर प्राप्त होगा और पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे। प्रतियोगिता दर्पण का जो है क्वेश्चन लेक्चर और हाँ पीडीएफ नोट्स आपको प्राप्त होगा जनवरी, फरवरी और मार्च तीनों का, तीनों महीने का एक साथ। बिहार करंट अफेयर का आपको प्राप्त होगा, यह भी जनवरी, फरवरी, मार्च 2022 का तीनों महीने का एक साथ करंट कंपाइलेशन आपको प्राप्त होगा और लेक्चर के माध्यम से आपको बताए जाएंगे। उसके बाद 25 तारीख को अगले दिन आधुनिक इतिहास के 2 लेक्चर आपको प्राप्त होंगे पीडीएफ नोट्स के साथ। प्रतियोगिता दर्पण, उसके बाद अप्रैल, मई और जून का करंट कंपाइलेशन आपको प्राप्त होगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर के साथ। उसके बाद फिर बिहार करंट, हाँ, भी आपको अप्रैल, मई और जून तीनों महीना के एक साथ प्रतियोगिता दर्पण और बिहार करंट अफेयर चलेंगे, इसमें भी आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर दिए जाएंगे और पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा बिहार करंट अफेयर का। ध्यान दें, 26 तारीख को फिर आधुनिक इतिहास का 2 लेक्चर पीडीएफ नोट के साथ, प्रतियोगिता दर्पण जुलाई, अगस्त और सितंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर के साथ। इसमें जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 3 महीने के प्रतियोगिता दर्पण से होंगे वो सारे निकाल कर आपके लिए एकदम घी आपके सामने रख दिया जाता है। केवल आपको उसे सुनना है, पढ़ना है और याद रखना है परीक्षा तक। उसके बाद बिहार करंट अफेयर में भी जुलाई, अगस्त और सितंबर का जो है आपको दिया जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर और पीडीएफ के साथ, ये ध्यान रखें। 27 तारीख को फिर आपका जो है फिजिक्स होगा, इसमें 2 लेक्चर आपको मिलेंगे पीडीएफ नोट्स के साथ, ध्यान देंगे। फिर प्रतियोगिता दर्पण का अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर यानी 4 दिन के अंदर ही जितने भी पूरे एक साल के निचोड़ हैं प्रतियोगिता दर्पण के, वो आपके सामने लाकर रख दिए जाएंगे। बस आपको परीक्षा में बैठना है केवल। बिहार करंट अफेयर के साथ भी वही किया जाएगा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर हाँ, 2022 का आपको कंप्लीट करवा दिया जाएगा, यानी 4 दिन में ही पूरा करंट अफेयर, प्रतियोगिता दर्पण और बिहार करंट अफेयर कंठाग्र करवा दिए जाएंगे, आपको सब कुछ दे दिया जाएगा। आपको इतना समझ लीजिए आप जुड़े और पास हो गए।
लेकिन थोड़ा सा आपको मेहनत भी करना होगा, ऐसा नहीं है। फिर केमिस्ट्री का दो लेक्चर आपको मिलेगा, इसमें पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। प्रतियोगिता दर्पण जनवरी और फरवरी 2023 ख़त्म करवा दिया जाएगा आपको। प्रतियोगिता दर्पण का एकदम से इति रेवाखंडे श्री सप्तमो अध्याय समाप्तं भवेत कर दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर आपको दिए जाएंगे, पीडीएफ दिए जाएंगे। बिहार करंट अफेयर में जनवरी 2023 का ही होगा केवल, चूँकि प्रतियोगिता दर्पण आप सभी को पता है दो महीना पीछे चलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर के साथ ये आपको कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। उनतीस तारीख को बायोलॉजी होगा आपका। आप देख रहे हैं किस तरह से फिजिक्स, केमिस्ट्री और अब बायोलॉजी के दो लेक्चर आपको प्राप्त होंगे पीडीएफ नोट्स के साथ। और अब चलेंगे हम ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी पर। इसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर दिए जाएंगे, पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे। तीस तारीख को फिर हम पॉलिटी के दो लेक्चर को लेंगे और उसके बाद जो है पीडीएफ नोट्स आपको प्राप्त होगा। ज्योग्राफी का वर्ल्ड वाला सेक्शन इस दिन करवाए जाएंगे, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेक्चर आपको मिलेंगे। उसके बाद इकतीस एक को, यानी कि आठवें दिन जब आप इस बैच में रहेंगे तब इकोनॉमिक्स का दो लेक्चर लेकर के इकोनॉमिक्स के पूरे सेक्शन को कवर करवा करवा दिया जाएगा, पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। और इस दिन ध्यान रखिएगा, खास है बिहार करंट कंपाइलेशन, ये पूरा इंपॉर्टेंट पूरे एक साल का क्वेश्चन लेक्चर आपके सामने रहेगा, एकदम घी निकाल कर रख दिया जाएगा आपके सामने। उसके बाद एक फरवरी 2023 को जब नौवां क्लास होगा, यानी आखिरी से एक पहले क्लास में प्राचीन इतिहास का दो लेक्चर लिया जाएगा, पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे। बिहार बजट और आर्थिक समीक्षा, ध्यान दीजिए इसका सबको इंतजार है क्योंकि इस बार सभी के सभी प्रश्न हमारे रजिस्ट से आए हैं। और ध्यान दीजिए कि आपको नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। फिर बेसिक मैथ आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाए जाएंगे। उसके बाद लास्ट दिन जो है दो तीन सॉरी दो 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 हज़ार तेईस को जो दसवां क्लास होगा आपका, इसके इस दिन मध्यकालीन इतिहास का दो लेक्चर लिया जाएगा और पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और केंद्रीय बजट और आर्थिक सर्वेक्षण इस दिन होगा, इसका दो लेक्चर और नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और इस दिन भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैथमेटिक्स का बेसिक मैथ आपको कंप्लीट करवाए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, इसके बाद आपकी छुट्टी हो जाएगी हमारे पास से, उसके बाद आप स्वतंत्र हैं तीन फरवरी से। तीन फरवरी से दस फरवरी तक के लिए एक रणनीति आपके साथ हम साझा करना चाहेंगे अपनी तरफ से। आप एक घंटा घटनाचक्र पूर्वावलोकन, घटनाचक्र पूर्वावलोकन कौन सी, जो बिहार आ, के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कलेक्शन है केवल वो, ये नहीं कि हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी ये सब उठा लीजिए, उसको आपको एक घंटा देना है प्रतिदिन उसी किताब में से, यानी घटनाचक्र पूर्वावलोकन में से ही गणित का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको, चूंकि हम बेसिक फार्मूला आपको क्लियर करवा देंगे बैच में ही, तो आपको उसका क्वेश्चन बनाना है। उसके बाद तीन घंटा आपको करंट अफेयर पर देना है और पाँच घंटा आपको जनरल स्टडीज़ पर देना है। यदि इस शेड्यूल को आप तीन फरवरी से दस फरवरी तक रखते हैं और जितना हम आपको दे देंगे बैच में उतना यदि ठीक से आप संभाल ले पाते हैं तो फिर रिजल्ट से आपको कोई नहीं रोक सकता है। टाइम टेबल अपने हिसाब से इसका, यानी ये जो अभी हमने बताया तीन फरवरी से लेकर के दस फरवरी तक आपको करना है, इसका आप अपने हिसाब से बनाएंगे। और अंत में तो हम यही कहेंगे कि सफलता की अग्रिम शुभकामना हम आपको देंगे प्रीलिम्स परीक्षा में। और बहुत बहुत धन्यवाद, आप वीडियो में बने रहे अब तक। तो इस वीडियो में इतना ही बताना था। Thank you.